हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल GYANODAY ke guru ji। ये हमारा कल बैच है और इस कल बैच में हम लोग पढ़ रहे हैं इलेवेंथ क्लास के फिजिक्स को, साथ ही साथ इलेवेंथ क्लास की मैथ को। इलेवेंथ क्लास की मैथ का ये आपका चैप्टर नंबर थ्री है जिसका नाम है त्रिकोणमिति फलन। इस चैप्टर के बेटा अभी तक हम लोग सारे एक्सरसाइजेस को कंप्लीट कर चुके हैं, विविध प्रश्नावली हम लोग पढ़ रहे हैं जिसमें हम लोग आज देखेंगे question number eight, question number nine and question number ten. पूरे चैप्टर की जान है ये तीनों क्वेश्चन, इसलिए इनको लास्ट में करवाना तो बनता ही था। ये तीन क्वेश्चन जो आप लोगों को आज मैं करवाने वाला हूं, question number eight, question number nine and question number ten, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये क्वेश्चन आप बेटा तभी कर पाओगे जब आपको पहले कुछ फॉर्मूले पता होंगे। अब आप सोचेंगे सर फिर से वही फॉर्मूले, नहीं, फिर वही फॉर्मूले नहीं, ये वो फॉर्मूले हैं जो आपको पता है, लेकिन इनको कैसे यूज करना है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए सबसे पहले मैं वही बताना शुरू करता हूं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो पहले फॉर्मूले की, आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि sine two theta, sine two theta का एक फॉर्मूला होता है जो कि होता है two sine theta and cos theta. So two sine theta and cos theta. ठीक इसी प्रकार बेटा एक साइन टू थीटा का और भी फॉर्मूला होता है, वो होता है आपका टू टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, और स्क्वायर नहीं, टू टेन थीटा और one plus tan square theta. लेकिन अगर मैं बात करूं, मैं सिर्फ आपसे पूछूं कि बताइए साइन थीटा का फॉर्मूला बताइए, तो आप वहीं पे फंस जाएंगे। आप कहेंगे सर साइन थीटा का कौन सा फॉर्मूला। देखिए बेटा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले अगर मैं बात करूं इसी में, इसके टू थीटा को मैं टू से डिवाइड कर दूं तो केवल थीटा बचेगा। इसका मतलब इसके थीटा को मैंने दो से डिवाइड कर दिया तो फॉर्मूला हो गया टू साइन थीटा, आगे से टू हटा दो, साइन थीटा बचेगा, और उसके बाद फिर हो जाएगा आपका two sine theta by two and cos theta by two. इस तरीके से ये जो फॉर्मूले मैं बगल में लिख रहा हूं, ये सारे फॉर्मूले थीटा बाई टू वाले फॉर्मूले हैं। आप चाहो तो इनकी, इनको अपनी कॉपी पे थीटा बाई टू वाले फॉर्मूले कर कर एक हेडिंग डालकर लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि देखो क्या किया गया, यहां टू थीटा लिखा था और टू थीटा को हमने टू से डिवाइड कर दिया तो ये फॉर्मूला बन गया। अब आप सोच रहे होंगे सर इस फॉर्मूले का यूज हम क्वेश्चन नंबर एट में कैसे करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट को ध्यान से पढ़ना, आप उसमें लिखा हुआ है एक्स बाई टू का मान ज्ञात करो। तो समस्या है कि हमको सबसे पहले थीटा बाई टू वाले फॉर्मूले पता होने चाहिए। इसी तरीके से बेटा अगर मैं इसका यूज करूं तो मैं लिख सकता हूं कि sine theta equal to two tan theta by two and one minus tan square theta by two. कुछ बच्चों के दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि सर ये दो से दो काट दो। नहीं बेटा, अगर मैंने इसको दो से डिवाइड किया था तो two sine theta and cos theta लिखा था, मैंने ये नहीं किया था, मैंने इसके थीटा को दो से भाग दिया था। ध्यान रखिएगा बेटा इस बात का, ठीक है। तो ये इतनी इंपॉर्टेंट बात हो गई। अब इसी तरीके से अगर मैं बात करूं तो कुछ और भी फॉर्मूले होते हैं, जैसे कि कॉस टू थीटा, इसके भी जितने फॉर्मूले होते हैं, जैसा कि कॉस स्क्वायर थीटा और उसके बाद साइन स्क्वायर थीटा। अगर मुझे यहां से कॉस थीटा का फॉर्मूला बनाना है तो मैं इसके अपॉन में टू लिख दूंगा। I hope इतनी बात समझ में आ गई होगी। ठीक इसी प्रकार से एक कॉस टू थीटा का और भी फॉर्मूला होता है, कॉस टू थीटा का और भी फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला होता है one minus two sine square theta. लेकिन अगर मुझे यहां से सिर्फ कॉस टू थीटा का फॉर्मूला निकालना हो तो हम इसको भी दो से डिवाइड कर देंगे। इस तरीके से देखो कॉस टू थीटा के दो फॉर्मूले मैंने आपको बता दिए। अब इसके बाद बेटा कॉस टू थीटा का एक और फॉर्मूला होता है, वो होता है two cos square theta minus one. लेकिन अगर मुझे ये टू यहां से हटाना है तो इसका मतलब यहां पे टू लाना है, मतलब हमने थीटा में दो से डिवाइड कर दिया। I hope बेटा इतनी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसी प्रकार से एक और फॉर्मूला होता है, वो होता है टेन टू थीटा का। टेन टू थीटा का बेटा एक फॉर्मूला जो होता है वो टेन टू थीटा का फॉर्मूला ये होता है कि वन, वन की जगह पे two tan theta and one minus tan square theta. ये फॉर्मूला इस फॉर्मूले जैसा ही है, बस फर्क क्या है, वहां पे माइनस होता है और वहां पर प्लस होता है। इसका मतलब यहां माइनस है तो मुझे अगर टेन थीटा का मा-, निकालना पड़ा तो इसको टू से हम डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये हो गया आपका theta by two. I hope इतनी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये कुछ फॉर्मूले हैं जो थीटा बाई टू वाले हैं, जैसे कि ये लिखा हुआ है, ये, ये और ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला। बस जितने में मैंने टिक किया है ये नीचे वाले मैंने डायरेक्ट बताया और इसको मैंने पूरा कैलकुलेशन करके बताया कि हाँ देखिए ये होता है, इससे ये बना, ये होता है, इससे ये बना। इस तरीके से अगर ये फॉर्मूले आपको क्लियर नहीं है तो आप question number eight, question number nine और क्वेश्चन नंबर टेन नहीं लगा पाओगे। चले अब हम लोग शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एट के साथ। चलिए जल्दी से बेटा स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग। तो क्वेश्चन नंबर एट क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि टेन एक्स बराबर माइनस चार बटे तीन और कह रहे हैं कि x जो है वो द्वितीय चतुर्थांश में है, इसका मतलब वो सेकंड क्वाड्रेंट में है। अब इस क्वेश्चन में मुझे क्या निकालना है, sine x by two, cos x by two and tan x by two. अब टेन एक्स बाई टू निकालना है जबकि टेन एक्स दिया हुआ है। फिर से सुनिएगा ध्यान से, इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि मुझे क्या निकालना है, sine x by two, cos x by two and tan x by two. तो बेटा इसका मतलब मुझे इस क्वेश्चन में पहले एक्स बाई टू निकालना पड़ेगा तभी काम हो पाएगा, समझ रहे हैं। तो ये जो लिखा हुआ है एक्स द्वितीय चतुर्थांश में, तो हम इसको हल लिखेंगे और हल में क्या लिखेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे कि चूंकि x जो है वो द्वितीय चतुर्थांश में है, द्वितीय चतुर्थांश में है, अगर बेटा ये द्वितीय चतुर्थांश में है तो इसका ये मतलब हुआ, I hope आपको सही से दिख रहा होगा, इसका ये मतलब हुआ कि x का जो मान है, द्वितीय चतुर्थांश क्या कहता है, द्वितीय चतुर्थांश कहता है कि इसमें है, इसका मतलब पाई बाई टू से ज्यादा है और यहां से इससे कम है, इससे कम है। I mean जो इसका, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक सौ अस्सी, I mean pi, पाई और इसके बीच में, इसका मतलब x का मान पाई से छोटा है एंड पाई बाई टू से क्या है, ज्यादा है। आपको इतनी बात समझ में आ गई कि पाई बाई टू से ज्यादा है और पाई से कम है। अब मुझे इस क्वेश्चन में आखिर दिया क्या है, मुझे दिया है टेन एक्स। तो टेन एक्स से हम टेन एक्स बाई टू कैसे निकालेंगे, पहले ये सोचो। देखो एक फॉर्मूले का यूज किया हम लोगों ने और हम लोगों ने लिखा कि टेन एक्स बराबर एक फॉर्मूला होता है two tan x by two and upon में क्या होता है यहाँ पर one minus tan square x by two. बताइए ये फॉर्मूला होता है कि नहीं। टेन एक्स की वैल्यू क्या दी गई है इस क्वेश्चन में, माइनस का चार बटे तीन और यहाँ हो गया two tan x by two and one minus tan square x by two. अब क्या किया बेटा, मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई और इसको इससे हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं और इसको इससे मल्टीप्लाई करके लिखते हैं। तो देखो इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो माइनस का चार और माइनस माइनस प्लस चार tan square x by two और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा तीन दुना छः, छः टेन एक्स बाई टू। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, टेन एक्स बाई टू। अब मैंने क्या किया कि इन सबको बेटा इधर ले आओ तो ये हो जाएगा four tan square x by two. उसके बाद इस सिक्स को भी इधर लेकर आए, माइनस का six tan x by two, ठीक है। और उसके बाद ये लिखा हुआ है माइनस का चार। घबराना नहीं, बहुत आसान क्वेश्चन है। अगर मैं इसमें से कुछ कॉमन ले लूं तो बेझिझक इसमें कॉमन मिल सकता है। दो कॉमन ले लो बाहर और दो कॉमन लेके हटा दो, नीचे जीरो के नीचे लेकर चले जाओ, तो कितना बचेगा two tan square x by two minus three tan x by two और माइनस का टू बराबर जीरो। अब आप सोच रहे होंगे कि सर चार में से दो निकल गया, तीन में से दो निकल गया, मतलब छह में से दो निकल गया, तीन बचा, घटा नहीं रहे, डिवाइड कर रहे हैं, और यहां से भी दो बचेगा। अब वो दो चला कहाँ गया, इसके आगे दो आया और नीचे जीरो के ले गए, पूरा जीरो हो गया, ठीक है, ताकि आप लोग कमेंट में पूछो ना बार बार। अब देखो जरा ध्यान से देखें, जो इतना पार्ट बेटा ये लिखा हुआ है ना, इतना ये, इसको समझ लो कि ये एक्स लिखा हुआ है और इसको भी समझ लो कि ये एक्स लिखा हुआ है, आई मीन वाई समझ लो। तो ये लिखा है two y square minus three y minus two, इसका मतलब ये द्विघात समीकरण बन गया जो टेंथ क्लास में आप सॉल्व करते थे। तो इसको हम लोग अब हल करेंगे, तो इसको क्या लिखेंगे, देखो ध्यान से, इसको हम लोग लिखेंगे two tan square x by two, दो दूनी चार के ऐसे खंड की घटाने पे बेटा कितना आ जाए, फिर से देखो दो दूनी चार के ऐसे खंड की घटाने पे तीन आ जाए, चार एक कम चार। तो हमने क्या लिखा, हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए लिखा कि two tan square x by two minus, minus लिखेंगे और लिखेंगे टेन एक्स बाई टू। बस टेन एक्स बाई टू को ये समझना कि जो टेंथ क्लास में पढ़ रहे थे ये वही वाला एक्स लिखा हुआ, बाकी कुछ नहीं है। और फिर लिखा चार माइनस एक और माइनस का दो बराबर जीरो हो गया। दिख रहा है कि नहीं वहां से? हाँ बिल्कुल। अब ये हो गया two tan square x by two minus, इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो माइनस का चार tan square x by two minus minus plus tan square x by two, ना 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 स्क्वायर कहाँ आएगा, ठीक है, टेन एक्स बाई टू और माइनस का दो बराबर जीरो। बेटा इन दोनों में देखो कुछ कॉमन है, अगर हम लोग इन दोनों में कुछ कॉमन लेंगे तो टू कॉमन हो गया एंड बेटा tan x by two common हो गया। अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा टेन एक्स बाई टू, एक बच जाएगा और उसके बाद, उसके बाद माइनस यहां से टू बचेगा और उसके बाद यहां से देखो कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन लिख देंगे और tan x by two minus two और ये हो गया जीरो। ठीक, अब देखो इसको हमने लिखा two tan x by two, ठीक, और प्लस वन एक ब्रैकेट में, और हमने लिखा tan x by two minus two, ये एक ब्रैकेट में। यहां से अगर हम लोग पहले वाले ब्रैकेट से टेन एक्स बाई टू इससे वैल्यू निकालें तो माइनस वन उधर जाएगा और टू नीचे आ जाएगा, इसका मतलब ये वैल्यू आ गई माइनस का वन अपॉइंट टू। इसके बाद यहां से हम लोग इससे वैल्यू निकालें तो हम लोग कह सकते हैं कि टेन एक्स बाई टू बराबर कितना हो गया दो। I hope बेटा इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब देखो इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था कि x जो है वो द्वितीय चतुर्थांश में है, x जो है वो द्वितीय चतुर्थांश में, ठीक है। तो हम लोग इतनी बात समझ में आई कि नहीं बताओ, ये समझ में आया? इस वन को उधर लेगा माइनस का हुआ, टू को अपॉन में लेकर आए, बाकी कुछ नहीं है, घबराना मत। इनमें से एक वैल्यू सही है और एक वैल्यू गलत है। कैसे बेटा आपको पता होगा, देखिए मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये क्वेश्चन थोड़े से बड़े हैं लेकिन ये आसान भी लगेंगे जब मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए सबसे पहले मेरे को क्या दिया है, इन्होंने क्वेश्चन में दिया था कि पाई बाई टू से इसका मान ज्यादा है और पाई से कम है, लेकिन हम लोग इसलिए x बाई टू निकालेंगे, x नहीं, क्योंकि हमने x बाई टू देखा है। तो इसका मतलब इसको पूरे को दो से डिवाइड कर दो, इस पूरे को दो से डिवाइड करोगे, ध्यान से सुनना मेरी बात को, दो से पूरे को डिवाइड करोगे तो यहां पाई बटे चार हो जाएगा और यहां पे हो जाएगा बेटा x बाई टू, ठीक। उसके बाद बेटा यहां पे हो जाएगा पाई बाई टू। इस बात से मुझे यह पता चला कि ये लिखा है 45 और ये लिखा है 90, इसका मतलब यह हुआ कि अतः, अतः x बाई टू प्रथम चतुर्थांश में होगा, x by two प्रथम चतुर्थांश में होगा। आई बात समझ में? अगर ये प्रथम चतुर्थांश में है तो इसका ये मतलब हुआ कि tan x पहले चतुर्थांश में कैसा होता है? पहले चतुर्थांश में तो सारी वैल्यू तो पॉजिटिव होती है, इसका मतलब ये निगेटिव वाली तो अमान्य हो जाएगी और केवल ये वाली वैल्यू मान्य होगी। तो इसका मतलब ये वाली वैल्यू अमान्य हो गई और ये वाली वैल्यू मान्य हो गई। कुछ समझ में आई बात? कुछ चढ़ा दिमाग में कि ये निगेटिव वाली खत्म हो जाएगी क्योंकि x by two प्रथम में है, अतः अतः x by two क्या होगा? धनात्मक होगा। अतः tan x by two कैसा होगा? धनात्मक होगा। ठीक, अगर एक बार में समझ में ना आए तो प्लीज इसको दोबारा करके एक बार प्ले करके देखना, सब चढ़ जाएगा। तो x by two धनात्मक होगा, इसलिए हमारा ये वाला वैल्यू जो होगा वो मान्य होगा, ये वाला अमान्य होगा। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। इस तरीके से अब हम इसको साफ साफ करेंगे, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक, हम्म, अभी देखो, अभी फिर से देखना, ये हो गया। इसलिए हमारी कौन सी वैल्यू मान्य होगी, अर्थात अर्थात tan x by two, tan x by two बराबर जीरो ही यही बराबर दो यही मान्य होगा। ठीक, अब इतनी बात अगर क्लियर है तो अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं। अब हमने बनाया यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज, देखो अगर ये वाला कोण मेरा थीटा होता है तो इसके सामने ये लंब होता है और ये वाली वैल्यू कर्ण होती है और ये वाली वैल्यू आधार होती है बेटा। ठीक, अब इसके सामने अगर ये लंब है, अगर इस थीटा की जगह पे मैं x by two कर दूं और मैं इसको ध्यान से देखूं तो इसमें दो बटे एक लिखा हुआ है, इसका मतलब ये लंब है और ये आधार है, क्योंकि आपने टेंथ क्लास में पढ़ रखा है कि tan theta equal to लंब बटे आधार। इसका मतलब लंब कौन है, दो है, तो मैं यहां पे लिखूंगा दो। ठीक, और आधार कौन है, आधार है एक। क्या इतनी बात समझ में आ गई? अब हम लोग लगाएंगे पाइथागोरस थ्योरम से। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, देखो क्वेश्चन कैसे हैं, अब खुद ही आप सोच लो, इमेजिन करो ये क्वेश्चन कितने बड़े हैं। ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, पाइथागोरस थ्योरम कहती है कि कर्ण का स्क्वायर, I mean कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर और लंब का स्क्वायर। ठीक, अब देखो कर्ण का स्क्वायर तो पता नहीं, तो पड़ा रहने दो, पड़ा रहने दो उसको, ये कर्ण का स्क्वायर रहने दो। ठीक है, और आधार एक है और लंब दो है, एक का स्क्वायर दो का स्क्वायर, इसका मतलब यहां से वैल्यू आ जाएगी रूट पांच।
कर्ण की वैल्यू कितनी आ गई, रूट पांच। ठीक, अब हम लोग लिख देंगे इसलिए साइन एक्स बाई टू, देखो ये वैल्यू तो फिट, फिट हो गई ना एकदम, टेन एक्स बाई टू तो आ चुका है, अतः sine x by two is equal to क्या निकलेगा, लंब बटे कर्ण। और बेटा लंब कौन है, दो, इसका मतलब दो बटे रूट पांच, तथा कॉस एक्स बाई टू आधार बटे कर्ण। मुझे ये अंदर से फील हो रहा है कि मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन किया, अब ना जाने आप लोगों को क्या फील हो रहा हो, मुझे तो नहीं पता। इस तरीके से ये दो मान हमारे आ गए। I hope इतना आपको क्लियर होगा। अगर ये मान लो आपके आंसर जो है मैच ना कर रहे हो तो इसका हर का परिमेयकरण कर लो। हर का परिमेयकरण करोगे तो दो रूट पाँच और बटे में पाँच हो जाएगा। इसका हर का परिमेयकरण करोगे तो रूट पाँच बटे पाँच हो जाएगा। ठीक इस तरीके से इतनी बात आपको अच्छे से क्लियर समझ में आ गई होगी। क्वेश्चन नंबर आठ भी समझ में आ गया होगा। कुछ नहीं किया मैंने, <laughs> बहुत कुछ किया मैंने, लेकिन मैंने ये आपको बताया कि इन क्वेश्चंस को बेटा कर तभी पाओगे जब आपको फॉर्मूले याद होंगे, आपको ये पता होगा कि अरे एक्स बाई टू लाना है तो मुझे एक्स को हटा के एक्स बाई टू वाला चेंज फॉर्मूला करना है। ठीक है, एट नंबर क्वेश्चन हो चुका है। अब बेटा बात करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन को बताने से पहले मैं आपके साथ कुछ एक इंपॉर्टेंट न्यूज शेयर करना चाहूंगा। अब मुझे आप Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं। Unacademy पर मैं आप सभी को क्लास टेंथ की साइंस पढ़ा रहा हूँ। क्लास टेंथ की साइंस बिल्कुल बेसिक से और बिल्कुल फ्री, क्योंकि स्पेशल क्लासेस Unacademy के ऐप पर आप सभी को मिल जाती हैं जो कि एकदम फ्री होती हैं। जैसे आप लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं क्लासेस को, बिल्कुल वैसे ही देख सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहां पे आपको मेरी स्पेशल क्लासेस की लिंक मिल जाएंगी, उस पर क्लिक करना है और आपको वो क्लास देखने को मिल जाएगी जिसके लिए आप यूट्यूब पर इधर-उधर ढूंढते रहते हैं सारी चीजों को। तो उसके लिए आपको एक कोड की यूज करना पड़ेगा, एक कोड आपको यूज करना पड़ेगा। अगर वो कोड आप यूज नहीं करेंगे तो आप मेरी स्पेशल क्लासेस को देख नहीं पाएंगे, क्योंकि कुछ चीज अगर फ्री में चाहिए ना तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो यूज करना ही पड़ेगा ना। तो उसके लिए आप एक कोड का यूज करेंगे, जो कि कोड क्या है, GURUJILIVE। ठीक है, जो कि कोड क्या है, GURUJILIVE। इस कोड का यूज करके ही आप मेरी स्पेशल क्लासेस को अनलॉक कर सकते हैं। ये चीज आप उन बच्चों के साथ भी शेयर कर सकते हैं आप अपने स्कूल में, जो बच्चे इधर-उधर अभी परेशान हैं कोविड की वजह से, ताकि वो लोग भी पढ़ाई कर सकें Unacademy लर्नर ऐप के द्वारा। इस कोड को भूल, अ, भूलिएगा मत, क्योंकि ये कोड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लिखा हुआ है कि GURUJILIVE विदाउट स्पेस ये कोड का यूज, यूज करना है आपको। ठीक है, तो I hope बेटा इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब बात करेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की। ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग।
चलिए अब बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्या लिखा हुआ है, कॉस एक्स बराबर माइनस वन अपॉन थ्री, और मुझे ये निकालना है कि आखिर कॉस एक्स बाई टू का मान क्या होगा, साइन एक्स बाई टू का वैल्यू क्या होगा, टेन एक्स बाई टू का वैल्यू क्या होगा। लेकिन इस क्वेश्चन में दिया है केवल कॉस एक्स और मुझे कॉस एक्स बाई टू बताना है। क्या करना होगा देखिए ध्यान से। सबसे पहले इसको मैंने लिखा और लिखा मैंने कि चूंकि एक्स जो है वो कौन से चतुर्थांश में है, वो तृतीय चतुर्थांश में है। अगर ये तृतीय चतुर्थांश में है तो तृतीय चतुर्थांश क्या कहता है कि आखिर आप इसमें हैं, इसका मतलब यहां पे पाई और यहां पे थ्री पाई बाई टू। क्यों? क्योंकि अट्ठारह या चौवन और दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा बताओ, दो सौ सत्तर। ठीक है, तो इस वाले चतुर्थांश में इसका मतलब ये हुआ कि x का बेटा जो वैल्यू है वो ज्यादा किससे है, पाई से, और कम किससे है, वो थ्री पाई बाई टू से कम है। ये बात आपको पता होनी चाहिए, वरना फिर ये क्वेश्चन आगे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब कौन क्या निगेटिव होता है पॉजिटिव होता है उससे आपका कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब इसको हम लोग हल करना शुरू करेंगे और हल करना देखो कैसे शुरू करेंगे। सबसे पहले ये लिखा है cos x by cos x लिखा हुआ है, इसका मतलब कॉस का वो फॉर्मूला यूज करो जो अकेली कोई वैल्यू देता है, जैसे कि, अ, two cos square theta minus one वो वाला फॉर्मूला यूज करो, या फिर one minus two sine square theta वाला यूज कर लो। कुछ भी आप जो मन चाहे वो यूज कर सकते हो। तो देखो हमने क्या लिखा, हमने लिखा कि कॉस एक्स बराबर एक फॉर्मूला होता है two cos square x by two minus one. ठीक, क्योंकि टू एक्स बराबर एक्स होता है तो यहाँ पे इसका मतलब यहाँ पे टू एक्स की जगह पे एक्स हो जाएगा तो एक्स बाई टू हो जाएगा। ठीक है, कॉस एक्स की वैल्यू लिख लो माइनस वन अपॉन थ्री, इसको देखो two cos square x by two minus one. अब इस टू कॉस स्क्वायर एक्स को उधर ही रहने दो, इसको उधर ही रहने दिया और इसको इधर ले आओ, ये पॉजिटिव हो जाएगा तो one minus one upon three, तीन एक कम तीन, एक चला गया तो इसका मतलब दो बटे तीन, और ये हो गया two cos square x by two. अब ये जो cos square x by two हो गया है, इसमें से इस टू को अपॉन में लाओगे तो ये टू से टू उड़ जाएगा, यहां वन बचेगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारा cos square x by two बराबर हो गया एक बटे तीन। फिर से ध्यान से सुनना, टू को अपॉन में लाओगे ये कट जाएगा, ऊपर वन बचेगा। अब उसके बाद यहां से हो गया cos x by two is equal to under root one upon three. लेकिन कहानी ये है कि ये प्लस माइनस के साथ लगेगा, इसका मतलब ये cos x by two is equal to आ गया plus minus one upon under root three. ये वैल्यू हमारी आई है, लेकिन ये वैल्यू अभी हमारी सही नहीं है क्योंकि इसमें एक नहीं दो दो वैल्यू लिखी है मेरे लाल।
अब अगर दो दो वैल्यू लिखी है तो एक वैल्यू तो गलत है, एक वैल्यू सही है। अब कैसे चेक होगा? तो हम लोग लिखेंगे कि चूंकि यहां पे लिखा है x की वैल्यू पाई, x की वैल्यू नहीं ना, अभी बताता हूं, x की वैल्यू पाई से ज्यादा है और तीन पाई बटे दो से कम है, ठीक है। इस x की जगह पे अगर मुझे x बाई टू करना पड़ेगा तो इसका मतलब हर जगह पे मुझे दो करना पड़ेगा, तो थ्री पाई बाई फोर हो जाएगा, और 270 के आधे कर दो 135 हो गए, समझो बात। तो इसका मतलब ये 135 लिखा हुआ है, अब ये 135 से कम है और 90 से ज्यादा है, कौन से चतुर्थांश में हुआ? दूसरे चतुर्थांश में हुआ, ठीक, समझो बात को, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अतः x बाई टू द्वितीय चतुर्थांश में होगा। अब ये मत कहना सर जी ऊपर तो तीसरा लिखा था आपने दूसरा लिख दिया, मेरे लाल वो x लिखा है और ये x बाई टू लिखा है, समझ रहे हो? तो इतनी बात क्लियर हो गई, तो ये हो गया x बाई टू, क्लियर ना? अब देखो जरा ध्यान से मेरी बात को समझो। अब ये x बाई टू हो गया, और अब हम लोग देखेंगे कि आखिर दूसरे चतुर्थांश में कॉस पॉजिटिव होता है कि निगेटिव होता है। हमने एक कसम खाई थी, आजा सनम तेरी कसम, और ये जो सनम है ना ये बताता है कि यहाँ साइन पॉजिटिव होता है, कॉस निगेटिव होता है। इसका मतलब हमारी जो दूसरे चतुर्थांश में, द्वितीय चतुर्थांश में cos x by two negative होगा। क्या इतनी बात समझ में आ गई? और निगेटिव होगा तो निगेटिव वाली वैल्यू लिखेंगे और पॉजिटिव वाली वैल्यू को हटा देंगे। आई ना, बताओ आई बात समझ में? तो ये हो गया cos x by two. अब आई होप आप इससे साइन भी निकाल लेंगे और tan भी निकाल लेंगे। अब चाहो तो पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल कर लो और चाहो तो इसका इस्तेमाल ना करो, एक दूसरा भी तरीका है, बताया जाए। देखो अब हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं, sine square theta plus cos square theta बराबर एक। पाइथागोरस से भी निकल आएगा लाल, घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक। अब इसको देखो, लेकिन प्लस माइनस का ध्यान रखना तब, ठीक। अब अगर इस थीटा की जगह पे हमारा दिमाग चकरा जाए और हमारा दिमाग जब चकरा जाए तो हम उसकी जगह एक्स बाई टू लिख दे तो कोनो समस्या है का? कोई तो समस्या नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हो गया sine square x by two और plus cos square x by two की वैल्यू निकालोगे तो डायरेक्ट यहां देखो एक बट्टे तीन लिखिए कि नहीं, डायरेक्ट एक बट्टे तीन लिख दो, या फिर भैया इसको लिख के स्क्वायर कर लो, तुम्हारी मर्जी। अब इतनी बात समझ में आई। अब एक बट्टे तीन जब उधर जाएगा तो एक में से घट जाएगा, तो आंसर कितना देगा, दो बट्टे तीन देगा। इसका मतलब कॉस स्क्वायर ना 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 sine square x by two बराबर आएगा दो बट्टे तीन। कैसे? एक माइनस एक बट्टे तीन, तीन एक कम तीन, एक चला गया, दो बट्टे तीन। अब जो ये दो बट्टे तीन लिखा है, स्क्वायर उधर जाएगा तो क्या लगाएगा, अंडर रूट लगाएगा।
तो ये प्लस माइनस दोनों देगा। लेकिन कौन से चतुर्थांश में है एक्स बाई टू? दूसरे चतुर्थांश में, और दूसरे चतुर्थांश में साइन पॉजिटिव होता है। इसका मतलब निगेटिव वाली हटाओ, पॉजिटिव वाली लिखो, ठीक। इतनी बात समझ में आई कि नहीं कुछ? ठीक है, चलो बढ़िया, समझ में आ रहा है। कुछ समस्या हो ना तो मेरे लाल जल्दी से बस पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं मेरे को, ठीक है। चलो देखो, अब हम लोग लिखेंगे कि चूंकि x by two, x by two नहीं, चूंकि साइन द्वितीय चतुर्थांश में, ये क्वेश्चन दमदार है, में कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। और मेरे लाल अगर ये पॉजिटिव होता है तो इसका ये मतलब हुआ कि साइन एक्स बाई टू बराबर कितना आ जाएगा, अंडर रूट दो बटे तीन, और वो पॉजिटिव हो जाएगा। बताओ ये बात समझ में आ गई। अब उसके बाद टेन पे आ जाओ, अतः टेन एक्स बाई टू बराबर साइन एक्स बाई टू। अब आप सोच रहे होंगे कौन सी वैल्यू यूज करेंगे टेन के लिए, जो वैल्यू ओरिजिनल है ना वही वाली जिनको बॉक्स में बंद किया है। साइन एक्स बाई टू की वैल्यू दो बटे तीन, तो रूट दो बटे तीन, और उसकी वैल्यू एक बटे रूट तीन, और वो भी कैसे निगेटिव। रूट तीन से रूट तीन खत्म, तो यहां से वैल्यू आएगा, ये रूट तीन से रूट तीन कट जाएगा, तो आएगा माइनस का रूट दो। और ये दूसरे चतुर्थांश में टेन निगेटिव होता है, देखो वैल्यू निगेटिव आई है ना, इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट सही है। बताओ, एक क्वेश्चन में हमने दिल दिमाग सबका यूज किया, दूसरे क्वेश्चन में हमने सांप की तेजी से चलना शुरू किया, है ना, जैसे सांप चलता है ना थोड़ा तेज चले हम लोग। I hope बेटा ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। इस क्वेश्चन में कोई दम नहीं थी, बस केवल आपको इतना ध्यान में रखना है कि आखिर हमको दिया का है और हम कौन से फॉर्मूले का यूज करेंगे। जब कभी भी एक्स बाई टू पूछा जाएगा आपको हमेशा थीटा बाई टू वाले फॉर्मूलों का ही इस्तेमाल करना है, ठीक है मेरे लाल। I hope इतनी बात समझ में आई होगी। चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। अब इसका क्वेश्चन नंबर दस है ना, इन दोनों क्वेश्चन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दोनों क्वेश्चन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी बीच में मैंने क्लास लेना बंद कर दिया था, बड़ी बुराई होने लगी थी हमारी, हमने सोचा खामोशी के साथ एक वीडियो की डालने की शुरुआत करते हैं, उसके बाद फिर फॉर्म में आ जाएंगे अपनी। और बुराई होना भी जिंदगी में बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर जिंदगी में बुराई नहीं होगी तो आपको पता कैसे चलेगा, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको सुधार क्या करना है। इसलिए जब बुराई हो रही थी तो हमने सोचा नहीं होने दो, सुधार क्या करना है ये पता तो चल रहा है, है ना। चलो बहुत बढ़िया, धन्यवाद भैया बच्चों आप लोगों का। चलो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की। क्वेश्चन नंबर दस क्या लिखा है? क्वेश्चन नंबर दस लिखा है साइन एक्स बराबर एक बटे चार और कह रहे हैं कि x जो है वो दूसरे चतुर्थांश में है, x द्वितीय चतुर्थांश में है, है ना। शिवम सर आ गए हैं फॉर्म में अपनी वापस। कह रहे हैं कि साइन एक्स बराबर एक बटे चार तो x जो है वो दूसरे चतुर्थांश में। मेरे लाल, ये क्वेश्चन उन दोनों क्वेश्चन से अलग है। कैसे अलग है हम बताते हैं अभी। देखो साइन एक्स बराबर दिया है और द्वितीय चतुर्थांश की बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब जो x है वो द्वितीय चतुर्थांश में, और द्वितीय चतुर्थांश कहता है कि उसकी वैल्यू पाई बाई टू से ज्यादा होनी चाहिए और पाई से कम होनी चाहिए। इसका मतलब इसकी वैल्यू पाई से कम होनी चाहिए और इसकी वैल्यू पाई बाई टू से ज्यादा होनी चाहिए। ठीक है, क्या इतनी बात समझ में आई मेरे लाल? ठीक है, अब हम लोग इसको हल करेंगे। और देखो अब साइन एक्स के दो दो फॉर्मूले मैंने आपको लाल बताए थे। एक मैंने बताया था कि two sine x by two and cos x by two. अगर मेरे लाल आपने इस फॉर्मूले का यूज किया तो आप फंस जाओगे, एक समीकरण दो दो वेरिएबल उसमें सॉल्व नहीं हो पाएगा। इसलिए अगर आपने इसका यूज किया तो आप फंसोगे, फिर उसके लिए आपको हमारे दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ेगा, फिर आपको कॉस को बदलना पड़ेगा साइन में, और इतना दिमाग है नहीं कि इसको one minus sine square x by two कर लो। समझ रहे हो बात को? तो ये मत सोचना कि सर जी अगर हम इससे करेंगे तो हो पाएगा कि नहीं, हो जाएगा लाल, पर उसके लिए ये इस्तेमाल करना पड़ेगा, कुछ गणितज्ञ बनना पड़ेगा आपको, आर्यभट्ट यहीं पे आ जाओगे। समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये मत सोचना कि सर इस क्वेश्चन से नहीं हो सकता क्या, कि अगर हम लोग साइन एक्स बराबर ये वाला फॉर्मूला लिख दें और ये वाला और उसके बाद ये वैल्यू करें तो नहीं हो पाएगा का, हो जाएगा लाल। पर कॉस को बदलो या तो फिर साइन को बदलो, एक चीज करो। आर्यभट्ट की आत्मा आपके अंदर आ गई, one minus sine square x by two और उसके बाद साइन एक्स बाई टू और ये दो वैल्यू रख देना, सबको नीचे ले आना, स्क्वायर को इधर भेजना, फंसते रहोगे, उसी में घूमते रहोगे, क्वेश्चन और कठिन हो जाएगा। एक दूसरे फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं जिससे क्वेश्चन थोड़ा और आसानी से हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि साइन एक्स बराबर two tan x by two and one minus one plus tan square x by two. ई क्वेश्चन से थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा ये फॉर्मूले से, क्योंकि इसमें टेन ही टेन है बस। तो साइन एक्स की वैल्यू एक बटे चार और ये हो गया two tan x by two. बताओ सही कह रहा हूं कि गलत में? सही कह रहा हूं ना, आदत हो गई है। ठीक बेटा, अब इसको कैंची गुणा करो, इसको इससे करो तो ये हो जाएगा one plus tan square x by two और ये चार दूनी आठ टेन एक्स बाई टू। इधर ले आओ सबको, tan square x by two, इसको इधर लाए, माइनस का हो गया आठ टेन एक्स बाई टू उसके बाद ये जो एक है इधर ही है मेरे लाल, इधर ही है, तो वो प्लस का रहेगा। अब एक के ऐसे खंड के जोड़ने पे आठ आए, पॉसिबल है नहीं, तो फिर क्या करोगे? श्रीधराचार्य चाचा जी को याद करो, अपनी अंतर्यात्मा को याद करो। आपकी अंतर्यात्मा क्या कहती, इसको कक्षा दस में ले जाओ, हनुमान जी वाला दिमाग लगाओ, ठीक है, कौन जामवंत वाला, बुद्धि याद दिला रहे भैया, उनकी शक्ति याद दिला रहे। चलो देखो, एक एक कितना, एक, तो पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे। पाइथागोरस थ्योरम से हो पाएगा नहीं, पाइथागोरस क्यों लगाओगे यहाँ पे, पाइथागोरस का कोई सवाल ही नहीं उठता। तो क्या करोगे, इसमें श्रीधराचार्य लगाओ। श्रीधराचार्य कहता है कि tan x by two minus b, अब मैं डायरेक्ट करूंगा माइनस बी, इसका मतलब आठ प्लस माइनस, अब माइनस होता है ना तो ये प्लस का हो जाएगा, समझिए। माइनस बी फॉर्मूला याद है कि नहीं, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. Lockdown में भूल गए हो तो मैंने याद दिला दिया, ठीक इसी हिसाब से लिख रहे हैं। ये बी है, ये ए है, ये सी है। Plus minus under root b square मतलब आठ का स्क्वायर चौसठ, ठीक, माइनस चार गुणे एक गुणे एक, अब इतना तो शॉर्ट करूंगा ही मैं, और दो गुणे एक, ठीक। क्या इतनी बात समझ में आ गई? अब इसको सॉल्व कर लो लाल, तो इसको सॉल्व करोगे तो टेन एक्स बाई टू, और ये जब करोगे तो आठ चौसठ, और चौसठ में चार चले गए, कितने हो जाएंगे साठ, तो ये हो जाएगा बेटा आपका साठ, ठीक है। तो प्लस माइनस अंडर रूट साठ, उसके बाद ये नीचे दो। अब देखो आठ प्लस माइनस साठ को कह सकते हो पंद्रह चौको साठ, इसका मतलब चार का दो बाहर और पंद्रह अंदर, और नीचे हो गया दो, दो कॉमन ले लो, दो कॉमन लेके उड़ा दो, चार प्लस माइनस अंडर रूट पंद्रह, ये हो गया टेन एक्स बाई टू का मान। बताइए लाल, कुछ चढ़ा दिमाग में, कुछ चढ़ा दिमाग में, थोड़ा हाई लेवल का हो गया ये। फिर से बता दूं क्या एक बार, देखो साइन एक्स का फॉर्मूला लगाया, फिर वैल्यू पुट किया बेटा, उसके बाद इसको कैंची गुणा किया, ये वाली लाइन आ गई, फिर यहां पहुंच गए, फिर यहां पे हमने अपने चाचा जी को याद किया, श्रीधराचार्य चाचा, उन्होंने कहा माइनस बी, तो मतलब ये तो माइनस माइनस प्लस कर दिया इसने, plus minus b square minus four a c upon two a, इसीलिए कहते थे कक्षा दस में मन लगा के पढ़ लो, नहीं इलेवेंथ क्लास में अगर मैथ लेनी पड़ी तो फिर ऊपर से जाएगा सब कुछ, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब उसके बाद हमने टेन एक्स की वैल्यू निकाल दी। क्या इतनी बात समझ में आई कि हमने टेन एक्स की वैल्यू कैसे निकाली? हमने ये लिखा, दो कॉमन ले लिया, जैसे ही दो कॉमन लिया तो आठ में से दो निकल गए, चार बचे, ये दो गायब हो गया, दो से दो कट गए और नीचे से खत्म। यही सब काम टेंथ में करके आया हूँ, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। अभी तो मैंने टेन की वैल्यू निकाली है, अभी टेन की दो बहनें बाकी हैं, साइन और कॉस, उनको भी निकालना पड़ेगा, छुप के बैठी हैं। चलो देखते हैं उनको कैसे निकाला जाएगा। लोगों ने यहां से टेन की वैल्यू निकाल ली थी, टेन एक्स बाई टू बराबर चार प्लस माइनस अंडर रूट पंद्रह। लेकिन इस क्वेश्चन में यहां पर दिया था कि x जो है वो कौन से चतुर्थांश में? द्वितीय चतुर्थांश में। इसका मतलब x जो है उसकी वैल्यू पाई बाई पाई से कम और पाई बाई टू से ज्यादा है, इसलिए x बाई टू का मान पाई बाई टू हो जाएगा यहाँ, और यहाँ पाई बाई फोर हो जाएगा। अतः x, अतः ये जो हमारा टेन होगा, tan, tan x by two कैसा होगा? पॉजिटिव होगा। अच्छा, क्यों ये पॉजिटिव होगा? क्योंकि दूस पहले चतुर्थांश में हो गया ना ये, अब नब्बे और ये देखो ये नब्बे लिखा है और ये पैंतालीस, तो पहले में हो गया ना, इसका मतलब पॉजिटिव हो गया। अब हम लोग इसकी पॉजिटिव वैल्यू लेंगे तो इसका मतलब टेन एक्स बाई टू बराबर फोर प्लस अंडर रूट पंद्रह, ये हम लोगों ने टेन की वैल्यू निकाल ली। अब हम लोग टेन निकाल चुके हैं, इससे हमको sine x by two cos x by two चाहिए। पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल कर लो। पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करोगे तो इस तरह बनाओगे ऐसे, ये आपका अगर एक्स बाई टू होगा तो ये तो आपका कर्ण होगा, और इसके बाद ये जो वैल्यू लिखी है ये लंब है, आई I mean mean इसके सामने है चार प्लस रूट पंद्रह और ये आधार है। अब पाइथागोरस थ्योरम लगा लेना, और आधार की वैल्यू कितनी है इसमें एक। पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करके इसको बड़ी आसानी से आप लोग अब सॉल्व कर सकते हैं, हो जाएगा। अगर बाई चांस फिर भी आंसर नहीं आता है तो आप उसमें हर का परिमेयकरण कर दीजिएगा, क्योंकि जब आप लोग इसको सॉल्व करेंगे तो कर्ण की वैल्यू जो भी आएगी हो सकता है वो अंडर रूट में आए, ठीक है, आठ ऐसे रूट बत्तीस छत्तीस करके आ जाएगी, ठीक है। इतना करने के बाद आप इससे बेटा साइन एक्स बाई टू की वैल्यू निकाल लेना और कॉस एक्स बाई टू की वैल्यू निकाल लेना। I hope अब आपका आगे क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। जब क्वेश्चन ये हो जाए बता दीजिएगा मुझे कमेंट बॉक्स कर में कि हाँ ये सर क्वेश्चन मुझसे हो गया है। चले अभी इस क्लास को हम लोग खत्म करेंगे, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्लास थी। इसमें हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एट कवर किया, क्वेश्चन नंबर नाइन कवर किया एंड क्वेश्चन नंबर टेन कवर किया, ठीक। ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एट नाइन तो बेहद इंपॉर्टेंट था, टेन भी इंपॉर्टेंट है। अभी इन दोनों को आप आगे सॉल्व करना कर लेना अपने आप, हो जाएगा ना आप, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि ये क्लास कैसी लगी है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना भी ना भूलिएगा। Bye bye, take care, thank you, best of luck.